Hello everyone, welcome to my YouTube channel SHUBH SHUBH BOLO। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। थैंक यू सो मच ढेर सारा प्यार देने के लिए। और uh, मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग कमेंट्स में बोलते हैं कि मेरा रीडिंग जो है वो मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल सभी के साथ रेजोनेट कर रहा है। तो आज भी हम लोग एक रीडिंग करेंगे जो कि नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन के ऊपर होगा। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन बहुत ही ज़्यादा पेनफुल एक सिचुएशन और ख़राब सिचुएशन होता है जहाँ पे आप दोनों के बीच में कोई भी किसी भी तरह का कम्युनिकेशन नहीं रहता। तो ये सिर्फ उन लोगों के लिए रेजोनेट करेगा जहाँ पे आप, आपको आपके पार्टनर के साथ आ, किसी भी तरह का कोई कम्युनिकेशन नहीं है। ओके, सो ये एक जनरल रीडिंग होगा, ये आपके साथ रेजोनेट कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता है, पर अगर ये आपके साथ रेजोनेट करता है, ये आपका रीडिंग है। रीडिंग में बहुत सारा लेयर्स होगा, तो कुछ अगर परसेंटेज ऑफ द रीडिंग अगर आपके साथ रेजोनेट करता है तो सिर्फ उतना तक अपने लिए लीजिएगा, बाकी का नहीं। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट नहीं कर रहा है तो फिर ये रीडिंग आपके लिए नहीं है। Okay, roles can be reversed and या जनरल है तो जनरल तरीके से ही लीजिएगा। तो सबसे पहले हम लोग चेक करेंगे आपके पार्टनर जिन, जिनके साथ अभी आपका नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन चल रहा है, उनका करंट जनरल एनर्जी क्या है और करंट फीलिंग क्या है। ओके, लेट्स सी। जब मैं कार्ड शफल करूंगा तो प्लीज़ uh, ये शफलिंग के साथ खुद को कनेक्ट कीजिएगा और अपने पार्टनर को इमेजिन कीजिएगा, उनका फेस कैसे वो दिखते हैं, ये चीज़ इमेजिन कीजिएगा। Let's see what is the current general energy और ओके जनरल एनर्जी एंड उनका करंट फीलिंग अभी क्या है। Okay, okay, we got the card. Okay, hmm, दो कार्ड जंप करके आ गया है तो हम लोग देख लेते हैं। Okay, bottom of the deck is the ace of swords और जो कार्ड जंप करके नीचे गिरा था वो है three of cups and page of wands. Okay, so their current general energy and their feeling. So basically आपका जो भी पार्टनर है, जो मैं अभी जनरल एनर्जी के हिसाब से देख रहा हूँ या करंट फीलिंग के हिसाब से देख रहा हूँ, वो यही है कि सडनली उनको किसी चीज़ के बारे में एक सच्चाई या एक किसी चीज़ का खुलासा हुआ है उनके लाइफ में। आई थिंक उनको किसी चीज़ का क्लैरिटी मिला है। ओके, किसी चीज़ के ऊपर सच्चाई जो है वो उस चीज़ का इंफॉर्मेशन उनको मिला है और they are very clear now, they are very much clear about the situation. Okay, जो भी सिचुएशन है उस सिचुएशन के ऊपर उनको एक तरह से क्लैरिटी मिला है।
और बहुत दिन से I think वो लोग इस क्लैरिटी को चेस कर रहे थे ताकि उनको थोड़ा सा क्लियर पिक्चर मिले किसी सिचुएशन के ऊपर जो कि अभी उनको मिला है ओके डीपर लेवल पे। और अगर सरफेस लेवल पे मैं देखूँ तो they want कि एक तरह से बहुत ही आप दोनों के बीच में जो री जो यूनियन था, जो पार्टनरशिप था, जो कि खो गया था, जो मिसिंग है अभी, वो फिर से वापस आए। There is a chance कि हो सकता है कि आप दोनों का आ, शायद एक साथ काम करते थे, ओके, पार्टनर्स थे आप आप दोनों, ऑफिस में भी हो सकता है या हो सकता है बिजनेस पार्टनर थे या एक साथ जॉब करते थे, इस तरह का कुछ हो सकता है। तो they want के वो जो कोलैबोरेशन है जो कि खो गया है वो फिर से आपके ज़िंदगी में, मतलब उनके सॉरी उनके ज़िंदगी में वापस, मैंने आपका ज़िंदगी बोला तो इन सम केसेस हो सकता है कि ये आपका भी एनर्जी है, ओके, मेरा मुंह से अगर निकला है तो इस तरह का हो सकता है। तो take it how it resonates, but maximum number of people मैंने uh, ये सामने वाले का रीडिंग चेक कर रहे हैं तो उनका ही होगा कि they want कि आप उनकी ज़िंदगी में फिर से वापस आए और जो यूनियन खो चुका था, जो पार्टनरशिप खो चुका था because the no contact situation is going on, वो फिर से uh, वो सिचुएशन फिर से आए, वही खुशी, वही joyous kind of energy, celebration, ये सब वो बहुत मिस कर रहे हैं अभी, ओके? और वो चाहते हैं कि वो चीज़ फिर से uh, उनके ज़िंदगी में आए। In some cases there was a situation regarding some third party, okay, third party situation मतलब कोई भी सिचुएशन हो सकता है, रोमांटिक थर्ड पार्टी हो सकता है, उनका जॉब करियर हो सकता है, उनका फैमिली हो सकता है, तो कुछ भी हो सकता है। ये रीडिंग जनरल सभी के लिए है, तो बहुत सारे लोग ये रीडिंग देखते हैं, तो किसी ना किसी के साथ कोई ना कोई चीज़ जो कि थर्ड पार्टी से रिजेंबल कर सकता है, ओके, तो उस हिसाब से इसको लीजिएगा कि हो सकता है कि there was a third party situation जिसकी वजह से आप दोनों के बीच में अभी नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन चल रहा था या चल रहा है या चलेगा, ओके, कुछ भी हो सकता है। तो अगर ऐसा है तो फिर आ, उस थर्ड पार्टी रिगार्डिंग उनको किसी ट्रूथ, किसी सच्चाई या कोई खुलासा उनको अभी रिसेंट टाइम पे हुआ है, ओके, और because of that वो चाहते हैं कि फिर से आप उनके ज़िंदगी में, ये देखिए इसके नीचे the magician, तो वो बेसिकली चाहते हैं कि फिर से आप उनकी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट होके फिर से आप आ जाए, ओके, आपका कमबैक हो उनके ज़िंदगी में, ये वो चाहते हैं। और चाहते हैं कि स्क्रैच लेवल से एकदम फ्रेंडशिप लेवल से चीज़ों का शुरुआत हो बट उस फ्रेंडशिप लेवल के अंदर भी थोड़ा सा रोमांस और पैशन कायम रहे। सिर्फ़ फ्रेंड फ्रेंड ना रहे चीज़ ओके I think आप दोनों एक दूसरे से अलग हो गए थे because of some third party situation okay और इस सिचुएशन का पहले क्लियरिटी उनको नहीं मिला था। उन्होंने शायद आपको गलत समझ लिया था। बट अभी सडनली उनको इस तरह का कोई बहुत ही ठोस प्रूफ या कोई सच्चाई बाहर आया है या किसी ने शायद उनको कुछ बोला है या उन्होंने खुद भी ये महसूस कर सकते हैं, क्राउन चक्रा एक्टिवेट हो सकता है उनका। There is a chance के क्राउन चक्रा, ये जो तलवार है ना, ये आर्केंजल माइकल का तलवार बोलते हैं हम लोग। तो ये जब जागता है तो इंसान अपने दिमाग से प्रॉपरली चीज़ों को क्लियरली देखता है, एकदम साफ साफ चीज़ों को क्लियर देखेगा, पहली बात। दूसरी बात ये है कि जो भी उसको आ, मतलब इस क्लैरिटी के अंदर या इस रिलेशनशिप के अंदर या इस चीज़ के अंदर जो भी रुकावट होगा, जो भी ब्लॉकेजेस होगा, जो भी ऐसे पर्सन होंगे जो इस रिलेशनशिप में बाधा टाइप के हैं या थर्ड पार्टी कोई सिचुएशन होगा जो कि गलत है, और इस चीज़ का समझ उनको हो जाएगा कि वो चीज़ गलत है और इमीडिएटली वो उसको कट आउट करके अपने ज़िंदगी से बाहर निकाल देंगे because of this ace of swords, because of this energy. Okay, तो definitely there is a chance कि उनको किसी चीज़ के बारे में अभी पता चला है और because of that वो अभी चाहते हैं कि फिर से आप उनके ज़िंदगी में वापस आओ और ये जो थर्ड पार्टी वाला सिचुएशन है ये कट आउट होके उनके ज़िंदगी से बाहर निकल जाए और आपके साथ एक पैशनेट तरीके से आ, किसी चीज़ का शुरुआत हो। ओके, बहुत ही खूबसूरत तरीके से और बहुत ही अभी अगर वो आपके पास आएँगे या अभी का उनका जो रूप होगा वो काफ़ी ज़्यादा फ्लर्टिशियस टाइप का हो सकता है। ओके, तो या ओके, सो let's see आपका अभी current general energy and feeling क्या है। मेरे बाल अजीब दिख रहे हैं अभी फिर से। एनीवेज, सो let's see आपका करंट जनरल एनर्जी और आपका फीलिंग क्या है अभी। अभी जब मैं शफल कर रहा हूं प्लीज अपने आप पे फोकस कीजिएगा क्योंकि ये आपका एनर्जी हम चेक करेंगे। Okay, let's see. Okay, The Empress card, Three of Swords आया था, and the Ace of Pentacles, brilliant, and the Eight of Pentacles. Okay, okay, okay. Hmm. So आप एक बहुत ही पेनफुल साइकिल से I think अभी गुजर चुके हैं रिसेंटली या फिर गुजर रहे हैं। ओके, इतना ज़्यादा पेनफुल मैं एक्सप्रेस नहीं कर सकता, बयां नहीं कर सकता। बहुत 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 आपका दिल टूट गया है, ब्रोकन हार्ट, किसी का वर्ड, एक्शन एंड इंटेंशन जो कि डीपली आपके दिल में एक घाव बना चुका है। ओके, बहुत ज़्यादा आपको हर्ट किया है किसी चीज़ ने, और because of that you guys are in no contact situation. आपके पार्टनर की तरफ से ही ये चीज़ होने के चांसेस है। In some cases third party situation की वजह से ये चीज़ होने के चांसेस है। Heavy third party energy is there in today's reading. Okay, third party का बहुत ज़्यादा, because of this third party situation I think आप दोनों में, अ, जो आप दोनों के अंदर ये डिस्टेंस क्रिएट हुआ है, और deeply you are sad, you are you are hurt, you are depressed, your heart is like, uh, उसमें किसी ने चाकू भोंक दिया हो, इतना ज़्यादा ये पेनफुल है। बट अभी रिसेंटली ये चीज़ हुआ है, बट, uh, धीरे धीरे करके ग्रेजुअली मैं जो देख रहा हूँ that you are also, uh, I think putting effort and energy आपके खुद के ऊपर। I think आपने अपने ऊपर काम करना शुरू किया है, ओके, अपने स्टेबिलिटी के ऊपर, फाइनेंस के ऊपर। ये चीज़ होते हुए भी I think एक, अ, टूटा हुआ दिल लेके आप ये बहुत ही, अ, आपके लिए पेनफुल है, आपके लिए, अ, डिफ़िकल्ट है कि मैं बोलता हूँ सिचुएशन को क्लियरली, इसको थोड़ा सा, अ, ऐसे हम बोल सकते हैं कि हो सकता है कि आपका दिल टूट गया है, ओके, फिर भी आपको काम पे जाना पड़ रहा है, आपके साथ बहुत सारे लोग हैं बट उनको सिर्फ आपका हंसता हुआ चेहरा दिख रहा है, बट ये नहीं दिख रहा है। Okay, so you are in that pain, okay, even if you are with, uh, so many people, okay, but दिल के अंदर ये दर्द लेके आप इस तरह का, uh, हार्ड वर्क किसी चीज़ के ऊपर दे रहे हैं। हो सकता है वो आपका जॉब हो, हो सकता है बिजनेस हो, कुछ भी स्टडी हो, एग्जाम हो सकता है, उसके ऊपर आप पढ़ाई भी कर रहे हो बट आपका दिल टूटा हुआ है, ओके। बट ये जो हार्ड वर्क है आपका किसी भी चीज़ के ऊपर हो सकता है, ये जो हार्ड वर्क है ये आपको एक बहुत ही खूबसूरत सा रिजल्ट देने वाला है।
Empress mode. There is a huge chance of growth and expansion into any sector. ये देखिए इधर wheel of fortune, brilliant. I think ये जो दर्द आपको मिला है आपके पार्टनर वाला चीज को पाँच मिनट के लिए मैं साइड पे रखता हूँ। ओके, पाँच मिनट बोला बट हाँ वैसे ही इसको थोड़ी देर के लिए हम लोग साइड पे रखते हैं। पाँच अगर, अच्छा पाँच अगर मैंने बोला है तो इन सम केसेस ये भी हो सकता है कि फाइव वीक्स के अंदर कुछ आपके पार्टनर के तरफ से कुछ न्यूज़ आए आपको। ओके, ये भी हो सकता है, तो वैसे लीजिएगा इसको। एनीवेज, तो अगर उस चीज़ को हम थोड़ा सा साइड में रखते हैं और फिर हम इस, इस स्प्रेडिंग को अगर मैं देखूं, मैं व्हील ऑफ फॉर्चून को इग्नोर नहीं कर पा रहा हूं तो मैं इसको ले, इसको इस स्प्रेड के अंदर लेना चाहता हूं। तो अगर आप इस स्प्रेड को देखें तो <laughs> डीपर लेवल पे you are working really hard. Okay, आप ओवरकम करने का ट्राई कर रहे हैं ताकि इस हार्ट ब्रेक से आप बाहर निकल सको, इस पेन से आपको छुटकारा मिले, इस दर्द से आपको मुक्ति मिले। और इस दर्द भरा दिल लेके, आंखों में आंसू लेके, दुख लेके भी you are working really hard. और इस वजह से because you are working on yourself, आप सिर्फ एक मतलब सिर्फ रोना धोना और सिर्फ आपके पार्टनर के ऊपर फोकस छोड़ के भी, because you are focusing on yourself, because you are doing hard work, because you are working on your stability, universe is going to bless you. It's a beautiful divine uh, blessing that you are going to get. बहुत ही खूबसूरत सा एक यूनिवर्स की तरफ से ब्लेसिंग, आशीर्वाद आपको मिलने के चांसेस है, जहां पे you will be the empress. Empress male female कुछ भी हो सकता है, ऐसा नहीं है कि मैं एम्प्रेस बोल रहा हूं तो ये सिर्फ फीमेल के लिए होगा। एम्प्रेस मतलब एक बहुत ही खूबसूरत ग्रोथ एंड एक्सपेंशन, एक रॉयल लेवल पे जाना, लेवल अप होना। और लेवल अप होने का मतलब ये नहीं है कि एम्परर की तरह हो। एम्परर का लेवल अप मतलब वो बहुत रूड होगा, लेवल पे जाएगा, उसका प्रमोशन होगा, सब कुछ होगा, बट वो बहुत रूड रहता है। बट एम्प्रेस का दिल बहुत खूबसूरत होगा, दिल में दर्द है फिर भी उसका दिल बहुत खूबसूरत होता है, दिल के अंदर प्यार मोहब्बत फिर भी रहेगा। Okay, so it's a very beautiful energy for you. I think बहुत बहुत खूबसूरत सा एनर्जी है अभी फिलहाल के लिए। आंखों में आंसू लेके, दिल में दर्द लेके you are going, आप काम भी कर रहे हैं, आप आपका डेली लाइफ भी चला रहे हैं, सब कुछ है, बट आपका दिल इतना ज़्यादा, दिल के अंदर दर्द है मैं बयान नहीं कर सकता। But because you are working on yourself, because you are giving so much effort, universe is blessing you.
भर भर के universe. And there is a huge chance कि कोई बहुत ही खूबसूरत सा अपॉर्चुनिटी आपके पास आए अट्रैक्टेड होके। It this opportunity could be आपके पार्टनर का वापस आना। इन सम केसेस एक बहुत ही खूबसूरत सा जॉब ऑफर आ सकता है, बिजनेस में ग्रोथ आ सकता है, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी हो सकता है, फैमिली में कोई गुड न्यूज़ आ सकता है, कुछ भी हो सकता है। Take it how it resonates, but there is a chance उस वजह से ये जो अपॉर्चुनिटी आएगा और आपका किस्मत का पहिया जो घूमेगा, इस वजह से आप एक एम्प्रेस मोड में चले जाएंगे, आपका लेवल अप होगा, आपके ज़िंदगी में ग्रोथ एक्सपेंशन होगा because of your hard work. Okay, so very beautiful, very beautiful. खूबसूरत सा एक ऑफर अपॉर्चुनिटी आने वाला है जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा इस्टेब्लिशमेंट देगा। ओके, एंड will आपके तरफ ही घूमने वाला है पॉजिटिव चीज़ों की ओर। वेरी ब्यूटीफुल। इस वजह से मैं थोड़ा सा मेरा मेरे को भी बुरा लगा, बट ये आप इसके ऊपर आप काम कर रहे हैं जो कि दिख रहा है, and that's why I am really happy and I am proud of you. Okay, let's see आपके पार्टनर की तरफ से what action और आउटकम उनके तरफ से आने के चांसेस है। Let's see from your partner side क्या एक्शन होने के चांसेस है या आउटकम होने के चांसेस है during this no contact situation. Let's see. बहुत लोग सोचते हैं ना, मैं हम लोग जब ये शफल करते हैं तब मन ही मन में हम लोग कुछ बोलते हैं क्या, कोई चैंटिंग करते हैं क्या? बहुत से लोगों का ये एक सवाल है। I think बहुत से लोग सोचते भी हैं कि हम लोग जब शफल करते हैं तब एक्चुअल में क्या आ, बोलते हैं या कुछ सोचते हैं क्या या क्या है, वो मैं रिवील नहीं करूँगा। It's a secret, हम बोल नहीं सकते। I am sorry, but हाँ वो सीक्रेट है, वो हम बोल नहीं सकते। बट uh, ये उस टाइम पे uh, जो मैं बोलता हूँ ना कि अभी उनका एक्शन क्या है, तो ये हमको सोचना पड़ता है कि अभी क्या एक्शन है। इसके अलावा इससे ज़्यादा मैं रिवील नहीं कर सकता। ओके, let's see क्या एक्शन आपके पार्टनर की तरफ से आने के चांसेस है। Let's see. The moon card. Okay okay, And Queen of Cups. Ten of Swords, Queen of Cups, the Moon card. Bottom of the deck is the Page of Swords. They are extremely scared. They are very very scared. वो आपसे आप आपको फेस टू फेस फेस करने से डर रहे हैं। Face to face face okay anyways तो आपको फेस करने से वो काफ़ी ज़्यादा अभी डर रहे हैं। They are extremely scared. वो दूर दूर से आपके बारे में खबर रखते हैं, आपको देखते हैं, शायद आपके दोस्तों से भी कुछ पूछते हैं, ऑनलाइन नज़र रखते हैं, कुछ भी हो सकता है, but somehow they have all the knowledge about you. और अभी का जो मैं देख रहा हूँ एक्शन वाइज भी वही है कि वो दूर से ही सिर्फ आपको देखेंगे, दूर से ही आप पे नज़र रखेंगे, हर तरह का अपडेट वो कलेक्ट करेंगे, गैदर करेंगे, बट एक्शन वाइज वो फिलहाल कुछ नहीं करेंगे because they are I think I think जो थर्ड पार्टी की वजह से उन्होंने आपको छोड़ा था, उसी थर्ड पार्टी ने हो सकता है कि उनको धोखा दिया हो, बैक स्टैप किया है। They are getting the taste of their own medicine. आपके साथ जो धोखा हुआ है शायद अभी उनके साथ वैसा धोखा हो रहा है, and because of that they are very hurt. Of that वो अभी थोड़ा सा खुद को अनलकी टाइप का महसूस कर रहे हैं प्यार के मामले में, या ये महसूस कर रहे हैं कि मैंने बहुत ग-, ज़्यादा गलत कर दिया है आपके साथ। ओके, I think उनको भी, उनके साथ भी अभी बिट्रे, धोखा, I think trust issues इस तरह का कुछ हुआ है। There is a chance from the third party, okay, third party से इस तरह का कुछ हुआ है और that is the reason I think धीरे हुआ है, या फिर they can sense और they can smell, okay, कि इस तरह का कुछ हो रहा है। बेसिकली अगर उन्होंने आपको इग्नोर करके, ओके, किसी थर्ड पार्टी के साथ अभी अगर वो है, हो सकता है कि थर्ड पार्टी, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, रोमांटिक थर्ड पार्टी हो सकता है, उनका खुद का फैमिली हो सकता है, उनका ईगो हो सकता है, उनका फाइनेंस, अ, या फिर जॉब या इस तरह का चीज़ें भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। अगर उस, उन सब चीज़ों की वजह से उन्होंने आपको इग्नोर किया है तो right now they can sense and they can smell कि अभी उस सिचुएशन के अंदर, थर्ड पार्टी वाला सिचुएशन के अंदर कुछ गड़बड़ है या कुछ गलत है, या इस तरह का उनको एक नेगेटिव, बहुत ही ज़्यादा खराब एक तरह का इंट्यूशन उनके मन के अंदर जाग रहा है, ओके, कि उनके साथ भी अभी शायद धोखा हुआ है, हो चुका है या होने वाला है, या इस तरह का एक बहुत ही नेगेटिव ख्याल उनके अंदर है। और वो चाहते हैं कि, अ, Queen of Cups, they are only focusing on themselves right now. Self love, self care, self healing.
I think maximum number of people उनके साथ यही रेजोनेट करेगा। Maximum number of people as in आपका पार्टनर का जो एनर्जी है उसके साथ यही रेजोनेट करेगा कि उनके साथ ऑलरेडी थर्ड पार्टी की तरफ से एक बिट्रियल काइंड ऑफ एनर्जी या उस तरह का कुछ हो चुका है ऑलरेडी, और इसी वजह से रिसेंटली हुआ है, इसी वजह से they are very scared, they are very scared फिर से ये ट्रस्ट, भरोसा, प्यार के मामले में फिर से भरोसा करने में थोड़ा सा डर रहे हैं शायद उस इंसान, उस इंसान को फिर से ट्रस्ट या भरोसा करने में, या उस सिचुएशन पे फिर से ट्रस्ट करने में। ओके, अगर फैमिली वाला किसी ने उनके साथ धोखा किया है तो उस फैमिली वाले को ट्रस्ट करने से वो डर रहे हैं। अगर जॉब में इस तरह का कुछ हुआ है या बिजनेस पार्टनर ने कोई धोखा किया है तो उनको फिर से उस इंसान पे ट्रस्ट करने से डर लग रहा है। या अगर किसी रोमांटिक थर्ड पार्टी ने उनके साथ कोई धोखा किया है, बिट्रियल काइंड ऑफ एनर्जी अगर कुछ हुआ है इस तरह का चीज़, तो फिर उस इंसान के ऊपर ट्रस्ट करने से वो डर रहे हैं। और कंप्लीटली अभी उनका फोकस खुद के ऊपर है, अपने, अपने आप के ऊपर, खुद के ऊपर। Self love, self care and self healing. वो हीलिंग मोड में भी है अभी, थोड़ा सा खुद पे थोड़ा सा ध्यान दे रहे हैं और बीच बीच में अंदर ही अंदर आपके बारे में सोच रहे हैं, दूर से आपके तरफ देखना चाहते हैं मुड़ के, और आपके बारे में इंफॉर्मेशन गैदर करना चाहते हैं। और ये जो इंसान है, जिस वजह से इंसान या सिचुएशन थर्ड पार्टी वाला, उसको कट आउट करके अपनी ज़िंदगी से बाहर निकाल देना चाहते हैं। आपके तरफ आने में भी उनको डर लग रहा है और इस इंसान से भी थोड़ा सा शायद उनको अभी अटैचमेंट है, तो उनको इस इंसान को भी अपने लाइफ से कट आउट करके बाहर निकलने, निकालने में भी थोड़ा सा डर लग रहा है शायद। करेंगे ये चीज़, उनको वो अपना पावर गैदर करके उस इंसान को अपनी ज़िंदगी से वापस कट आउट करके बाहर निकाल देंगे एंड वो डेफिनेटली आप पे नज़र रखेंगे। और जब उनके अंदर ये जो पावर है या फिर आपके पास आने का जो साहस है वो फिर से आ जाएगा, वो definitely they will contact you, but for now they will not. फिलहाल के लिए नो कॉन्टैक्ट, नो कॉन्टैक्ट ही रहेगा, बट दूर से वो डेफिनेटली आप पे नज़र रख रहे हैं, आपके बारे में सोच रहे हैं, आपके बारे में इंफॉर्मेशन गैदर कर रहे हैं। Okay okay, so let's see universe की तरफ से क्या गाइडेंस आने के चांसेस है। Already we got the card. Okay, thank you universe, thank you so much. We got the card. Universe की तरफ से Okay okay so जो कार्ड जंप करके नीचे आया था that was ace of swords in reverse and bottom of the deck is queen of cups आपको भी आपका self love self care self healing पे काम करना होगा। Okay okay? अगर आपको किसी चीज़ के बारे में क्लैरिटी नहीं मिल रहा है, किसी चीज़ की वजह से अगर आप बहुत ज़्यादा दुखी हैं, हर्ट हैं, अगर आपको उस चीज़ का क्लैरिटी नहीं मिल रहा है तो it's okay. Sometimes it is okay but you have to trust the divine process okay कि भगवान सब यूनिवर्स सब ठीक कर देगा। इस प्रोसेस पे आपको ध्यान रखना है कि एक ना एक दिन ये रिवर्स सीधा होगा जब आपको उस चीज़ के बारे में क्लैरिटी और ऑनेस्टी और ट्रूथ इस तरह का चीज़ मिलेगा और आप उस इंसान से मूव ऑन कर पाएँ या सिचुएशन से मूव ऑन कर पाएँ, कोई भी सिचुएशन हो सकता है। सो, फिलहाल के लिए जो गाइडेंस यही है कि आपको प्रॉपरली अपना जो सेल्फ लव, सेल्फ केयर और सेल्फ हीलिंग, इसी चीज़ पे एब्सोल्युटली आपको फोकस करना होगा आपके ऊपर, जो कि आपने किया भी। आपका एनर्जी जब मैंने चेक किया वो उधर था, तो obviously you are working on yourself and definitely there is a chance कि आप अपना self love, self care and self healing पे भी ध्यान दे रहे हैं। That is a very good thing, so keep doing that. और अगर आपके दिमाग के अंदर कोई नेगेटिव ख्याल आ रहा है, जो कि इस तरह का रिवर्स अगर आता है तो हो सकता है कि नेगेटिविटी, गलत ख्याल, नेगेटिव सोच, ओके, अनलकी सोच, इस तरह का अगर कुछ आपको आ, आपके दिमाग में अगर बहुत तरह का इस तरह का कुछ ख्याल आ रहा है तो you have to be silent for now, okay. आपको अपने ये सोच पे थोड़ा सा कंट्रोल करना होगा। बाहर के बाहर के लोगों के बारे में सोचना कम करके अपने ऊपर पूरा कंप्लीट फोकस आपको इसी चीज़ के ऊपर देना होगा, आपका इमोशंस, आपका दिल। और so thank you so much for watching this video, will see you in the next video. आप अपने ऊपर काम करते रहिए, वर्क हार्ड वर्क करते रहिए और डिवाइन प्रोसेस पे भरोसा रखिए, ट्रस्ट रखिए, ओके। सब सही हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा। So thank you so much for watching this video, will see you in the next video. तब तक के लिए take care of yourself and have a great weekend.